नमस्कार दोस्तों, law Geek यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के लेक्चर में हम लोग Indian Evidence Act 1872 का लेक्चर नंबर 4 डिस्कस करेंगे। आज के लेक्चर में हम लोग what is direct evidence, what is circumstantial evidence and distinguish between both of them, ये टॉपिक्स डिस्कस करेंगे। तो शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर को। सबसे पहले तो आपको evidence का डेफिनेशन क्या है ये मालूम होना चाहिए। यहाँ पर मैंने अपने ओन वर्ड्स में evidence का क्या डेफिनेशन है वो लिखा है, लेकिन एग्जाम में अगर आपको लिखना है तो आप बेयर एक्ट का डेफिनेशन रेफर कर सकते हैं। Evidence का डेफिनेशन देख लीजिए। Evidence means and includes all statements made by witnesses regarding the matter of facts under inquiry or statements made as per the permission of the court or statement made as per the requirement of court. All documents including electronic records which are produced for the inspection of court are also included in the term as evidence. The evidence in the category number 1 is deemed to be as oral evidence. The evidence in category number 2 is documentary evidence. This is not a definition of evidence but a medium through which evidence can be given. तो ये स्लाइड मैंने रीड आउट किया, अभी हम इसे वर्ड टू वर्ड एक्सप्लेन करेंगे। Evidence मतलब क्या? जब भी कोर्ट ऑफ लॉ के सामने कोई डिस्प्यूट आता है, इमेजिन करिए कोर्ट ऑफ लॉ के सामने दो प्रकार के डिस्प्यूट होते हैं, सिविल डिस्प्यूट और क्रिमिनल डिस्प्यूट। दोनों ही डिस्प्यूट के अंदर दो पक्ष होते हैं। एक पार्टी अपने तरफ के फैक्ट यानी तथ्य कोर्ट ऑफ लॉ के सामने प्रस्तुत करती है, अपोजिट पार्टी अपने तरफ के फैक्ट कोर्ट ऑफ लॉ के सामने रखती है। कोर्ट ऑफ लॉ दोनों सेट ऑफ फैक्ट का स्क्रूटिनी करता है। इसके बाद में सिविल डिस्प्यूट्स के अंदर इश्यूज फ्रेम किए जाते हैं, क्रिमिनल डिस्प्यूट्स के अंदर चार्जेस फ्रेम किए जाते हैं। और जब भी कोर्ट ऑफ लॉ के सामने इश्यूज या फिर चार्जेस फ्रेम हो जाते हैं तो इन इश्यूज को प्रूव करने के लिए कोई भी पार्टी अपने तरफ के और तथ्य जब प्रस्तुत करती है, यानी सपोर्टिंग फैक्ट जब प्रस्तुत करती है, तब उन्हें कहा जाता है evidence. अब evidence कोई भी पार्टी दो मोड्स के अंदर कोर्ट ऑफ लॉ के सामने रख सकती है, यानी किसी भी फैक्ट को प्रूव करने के लिए पार्टी या तो गवाह लेके आ सकती है या फिर कोई डॉक्यूमेंट लेके आ सकती है। ये मोड ऑफ evidence है। लेकिन evidence के प्रकार अलग-अलग है, मतलब साइटेशन लेके आ सकती है पार्टी, या फिर एक्सपर्ट का ओपिनियन लेके आ सकती है, कोई आई विटनेस लेके आ सकती है, या फिर आ, कोई इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड लेके आ सकती है। लेकिन ये सारे प्रकार के जो evidence है ये इन्हीं दो मोड्स के अंदर गिने जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर पार्टी कोई एक्सपर्ट ओपिनियन लेके आ गई तो वो ओरली तो डिपोज करेगा, यानी वो एक ओरल evidence हो गया।
आई विटनेस का कोई टेस्टिमोनी अगर पार्टी लेके आ गई तो वो भी ओरल evidence के अंदर गिना जाएगा। पार्टी ने अगर कोई इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड लाया तो उसे भी डॉक्यूमेंट्स के अंदर गिना जाएगा। कोई ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके आई तो उसे भी डॉक्यूमेंट के अंदर गिना जाएगा। किसी डॉक्यूमेंट का सर्टिफाइड कॉपी लेके आ गई तो वो भी डॉक्यूमेंट्री evidence के अंदर गिना जाएगा। तो इसके हिसाब से evidence अलग-अलग प्रकार के हो सकते हैं, लेकिन उन्हें सिर्फ दो मोड्स के अंदर प्रस्तुत किया जा सकता है, that is oral evidence and documentary evidence. आशा करता हूं आपको evidence का कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। अभी हम लोग देखते हैं direct evidence क्या है। Direct evidence is the evidence which is directly related to the fact in issue or principal issue. It is either the testimony of an eyewitness or a relevant document produced in original. Direct evidence is considered to be as more accurate. Direct evidence, if proved beyond reasonable doubt, can become sole ground for conviction. इसका एग्जाम्पल मैंने आपको दिया है। हमेशा की तरह मैंने आपका, आपको जो एग्जाम्पल दिया है वो देखिए। इमेजिन करिए ताजमहल होटल के कमरा नंबर 101 में एक मर्डर हो गया है और मिस्टर ए के ऊपर यह एक्यूजेशन है कि उन्होंने ये मर्डर किया है। अभी मिस्टर ए के ऊपर ये मर्डर का चार्ज फ्रेम्ड है और कोर्ट ऑफ लॉ के सामने चार्ज क्या है, क्या मिस्टर ए ने ये मर्डर किया है या नहीं, ये कोर्ट ऑफ लॉ के सामने एक प्रिंसिपल फैक्ट है, प्रिंसिपल इशू है, जिसे सॉल्व करने पर यह केस पूरी तरह से सॉल्व हो जाएगा। अभी यहां पर direct evidence क्या होगा? अगर किसी ने मिस्टर ए को हाथ में कोई वेपन ले जाते हुए कमरा नंबर 101 में देखा और पर्सनली देखा कि वो मर्डर कर रहा है, then his testimony will be the ground to direct conviction. अभी हम देखते हैं circumstantial evidence का मतलब क्या है। मराठी में circumstantial evidence को कहा जाता है परिस्थितिजन्य पुरावा। आसान भाषा में अगर मैं आपको समझाना चाहूं तो आप लोग जो देखते हैं सीआईडी के अंदर या फिर क्राइम पेट्रोल के अंदर, वो circumstantial evidence का इस्तेमाल करके असली खूनी तक या फिर असली क्रिमिनल तक पहुंचने की कोशिश है, जो कि सीआईडी के एपिसोड्स के अंदर आप देखते हैं। ये तो हो गया ड्रामेटाइज्ड वर्जन। अभी हम लोग देखते हैं रियलिटी में क्या होता है। हम लोग रियलिटी और ड्रामेटाइज्ड वर्जन इन, इन दोनों के बीच में पैरेलल्स भी निकालेंगे ताकि आपको समझने में आसानी हो। सबसे पहले क्या है, circumstantial evidence is a logical inference drawn by the investigating authorities after analyzing relevant fact in the case. Imagine करिए कोई लाश है, मतलब एक खून हुआ है और एक लाश पड़ी है।
तो आपने सीआईडी के अंदर तो देखा होगा कि सीआईडी वाले क्राइम स्पॉट पर जाते हैं, वहाँ पर देखते हैं कोई सीसीटीवी मिलता है या नहीं, कोई आई विटनेस मिलता है या नहीं, उस क्राइम स्पॉट के फोटोज निकालते हैं, लाइन खींचते हैं और उस लाश को डॉक्टर सालुंके के पास भेज देते हैं। ये हो गया ड्रामेटाइज्ड वर्जन। अब रियलिटी क्या है? रियलिटी आपको सीआरपीसी के अंदर मिलेगी। अगर कोई लाश गिरी है तो पुलिस सबसे पहले उस क्राइम स्पॉट पर जाएगी, क्राइम स्पॉट का पंचनामा करेगी। अगर वो एक्सीडेंटल डेथ है तो उसकी एंट्री एक्सीडेंटल डेथ रजिस्टर के अंदर की जाएगी। अगर वो खून है तो उसकी भी एंट्री पुलिस डायरी के अंदर की जाएगी या फिर केस डायरी के अंदर की जाएगी। इसके बाद में उस क्राइम का, क्राइम स्पॉट का पंचनामा होगा। पुलिस ये देखेगी कि उस लाश के ऊपर कोई कट्स है क्या, वुंड्स है क्या, ब्रूजेस है क्या, ब्लड फ्लो है क्या, इन सारी चीज़ों की एक लिस्ट बनाई जाएगी, एक प्रॉपर पंचनामा बनेगा। सेक्शन 174 ऑफ the CrPC के अंदर उसका फॉर्मेट और उसकी सारी तरीके मौजूद है। इसके बाद में दो आई विटनेसेस के साइन लिए जाएँगे जो कि रिस्पेक्टेबल सिटीजन्स होंगे ऑफ the society. उसके बाद में उस लाश को नियर बाय सिविल हॉस्पिटल में भेज दिया जाएगा फॉर पोस्टमार्टम। उसके बाद में पोस्टमार्टम का जो रिपोर्ट होगा और जो पंचनामा का रिपोर्ट होगा, ये होंगे इन्वेस्टिगेटिंग अथॉरिटीज के सामने फैक्ट। उन फैक्ट को एनालाइज करके कोई लॉजिकल इन्फरेंस निकाला जाएगा जिससे इन्वेस्टिगेटिंग अथॉरिटीज को एक लाइन ऑफ एक्शन मिले। उस लाइन ऑफ एक्शन पर चलते हुए अगर इन्वेस्टिगेटिंग अथॉरिटीज को बाय चांस कोई सबूत मिल गए तो उन्हें कहा जाएगा circumstantial evidence. ऐसा इसलिए क्योंकि वो उन्हें डायरेक्टली नहीं मिले या फिर कोई direct evidence से नहीं मिले, किसी रिलेटेड विटनेस ने नहीं दिए, बल्कि उस लाइन ऑफ एक्शन पर चलते हुए उन्हें बाय चांस मिल गए, ड्यू टू सर्कमस्टांसेस मिल गए, इसीलिए उन्हें कहा जाएगा circumstantial evidence. Circumstantial evidence is less accurate and less admissible as compared to that of direct evidence, क्योंकि कोर्ट ऑफ लॉ ये इमेजिन करता है कि पुलिस ने किसी इलीगल तरीके का भी इस्तेमाल किया होगा। मतलब आपने सीआईडी के अंदर देखा होगा कि सीआईडी अपने किसी खबरी को फोन करते हैं और वो एविडेंसेस निकालते हैं। अब जाहिर सी बात है खबरी तो फ्री में काम करेगा नहीं और खबरी कोई आम इंसान तो होगा नहीं, वो भी क्रिमिनल्स के अंदर ही मौजूद होगा, तो इसीलिए वो लीगल तरीका तो नहीं है, तो इसीलिए it is considered to be as less accurate और लेस एडमिसिबल, क्योंकि कोर्ट ऑफ लॉ को भी पता है कि चोर उचक, चोर उचक्कों पर कितना भरोसा करना चाहिए, इसीलिए it is less accurate and less admissible as compare to that of direct evidence. There are more possibilities of error in circumstantial evidence. For example, inference may be incorrect. तो इन्वेस्टिगेटिंग अथॉरिटीज जो लाइन ऑफ एक्शन पर जा रही है वो गलत हो सकती है। Even if the inference was correct, evidence was not found. तो इन्वेस्टिगेटिंग अथॉरिटीज की दिशा तो सही है लेकिन कोई evidence नहीं मिला।
Even if the evidence was found but it was inadmissible in the court of law. मतलब इन्वेस्टिगेटिंग अथॉरिटीज की दिशा भी सही थी, सबूत भी मिले, लेकिन वो सबूत कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर इनएडमिसिबल माने जाएंगे क्योंकि वो इलीगल तरीके से निकाले गए थे। Circumstantial evidence even if found reasonable it cannot be a sole ground for conviction. मतलब इन्वेस्टिगेटिंग अथॉरिटीज ने अपनी एड़ी चोटी का जोर लगाकर कुछ रिलेवेंट और एडमिसिबल circumstantial evidence लाए, इवन दो उन्होंने लाए, they cannot be a sole ground for conviction क्योंकि वो direct evidence नहीं है। Circumstantial evidence should have supporting corroborative evidence. Circumstantial evidence police ने प्रस्तुत कर दिए, इसका मतलब ये नहीं कि वो प्रूव हो गए। एज लॉन्ग एज पुलिस उनके सपोर्ट में कोई सपोर्टिंग evidence लाती है तब जाकर रिलेवेंट, अ, जो circumstantial evidence है वो कुछ वजनदार माने जाएंगे, otherwise they are mere piece of paper, merely a piece of paper. तो circumstantial evidence का कॉन्सेप्ट आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा। अभी आपको एग्जाम में अगर पूछा गया कि direct evidence और circumstantial evidence के बीच में डिस्टिंग्विश करो तो क्या होगा? Direct evidence is the evidence which is directly related to fact in issue or principal issue. Circumstantial evidence is the logical inference drawn by the investigating authorities after analyzing relevant fact of the case. Definition, definition. It is either a testimony of eyewitness or a relevant document produced in, uh, produced in original. It is a logical inference drawn by the investigating authorities after conducting investigation. Directly, uh, direct evidence मतलब ऐसा सबूत जो डायरेक्टली रिलेटेड है फैक्ट इन इशू से। Circumstantial evidence मतलब ऐसा सबूत जो इन्वेस्टिगेटिंग अथॉरिटीज ने अपने दिमाग का इस्तेमाल करके बनाया है या फिर उन्हें by chance due to the circumstances मिला है। Direct evidence is considered to be as more accurate, ज़्यादा एक्यूरेट माना जाता है। Circumstantial evidence less accurate as compare to that of direct evidence. Direct evidence if proved beyond reasonable doubt can become sole ground for conviction. मतलब direct evidence अगर कोर्ट को रिलेवेंट और एडमिसिबल लगा then that would be a sole ground for conviction. Circumstantial evidence cannot be sole ground for conviction even though it is supported by, uh, supporting evidence. तो आशा करता हूं आपको direct evidence और circumstantial evidence के बीच का डिफरेंस समझ में आया होगा। So that's it for today's lecture. Thank you so much. Please like, share and subscribe to my channel.